Hello my dear friends, welcome to our channel IASPCS Possibly. I am Prem Kumar. और देखिए we have discussed three topics earlier, जिसमें कि Space Technology हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था। इसमें हम लोग ये हेल्थ टेक्नोलॉजी मतलब कि हेल्थ वाला टॉपिक्स डिस्कस करेंगे। और अभी तक अपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो please subscribe my channel, it's my humble request. Video को लाइक करेंगे। चलिए let's start कि हेल्थ में क्या क्या टॉपिक डिस्कस करना है। आपको ट्रेडिशनल मेडिसिन सबसे पहला टॉपिक्स है, तो ट्रेडिशनल मेडिसिन को आप लोग कन्वेंशनल मेडिसिन भी बोल सकते हैं, ठीक है। न्यूज़ में क्यों है ये, कंटेक्स्ट क्या है, तो डब्ल्यू एच ओ के जो डायरेक्टर जनरल हैं उन्होंने वर्ल्ड का पहला और glow only global centre for traditional medicine आपको खोला है। कहाँ पे, तो ये गुजरात के जामनगर में खोला गया है। तो ये जरूर ध्यान रखना है आपको, जामनगर गुजरात, ये वर्ल्ड का फर्स्ट और ओनली ग्लोबल सेंटर है ट्रेडिशनल मेडिसिन का, ठीक है। नेक्स्ट देखिए डेफिनेशन क्या होता है, ट्रेडिशनल मेडिसिन आखिर है क्या जो इतना सुन रहे हैं आप लोग। तो पारंपरिक जो ये आपको मेडिसिन है, ये पूरा मतलब कि नॉलेज कितना आपके पास है, स्किल कितना है और क्या क्या आप प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है, उसका सम मतलब सभी को कुल टोटल मिलाकर based on theories, beliefs and ये experience indigenous to different culture. तो मान लीजिए for treatment of physical and mental illness, तो मान लीजिए किसी को फिजिकल या कोई भी मेंटल इलनेस बीमारी है, उसको आप लोग किस तरीक़ा से ये ठीक कर रहे हैं। जैसे कि मान लीजिए आपके पास कुछ प्रैक्टिस है, जैसे पहले के ज़माने में देखते थे जड़ी बूटी था, या कोई टेक्निक है, जैसे कि चरक जो है आपको सर्जरी भी करते थे, एंशिएंट हिस्ट्री में आप लोग पढ़े होंगे। ये सभी चीज़ों का नॉलेज, स्किल, प्रैक्टिस सभी का टोटल मिलाकर इसी को हम लोग ट्रेडिशनल मेडिसिन के अंतर्गत रखे हैं। देखिए एक कम्प्लीमेंट्री या अल्टरनेटिव मेडिसिन होता है, वो इससे डिफरेंट है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर ऑप्शन में यूपीएससी बना दिया कि complementary and alternative medicine is same as traditional medicine, तो ये स्टेटमेंट गलत होगा, ठीक है। देखिए इस ट्रेडिशनल मेडिसिन के अंतर्गत क्या क्या आएगा, तो आयुष वाला कंसेप्ट और सोवा रिग्पा, ये दो टर्म आपको याद रखना, आयुष एंड सोवा रिग्पा। आयुष का पूरा फुल फॉर्म देख लीजिए, ए से आयुर्वेदा, वाई से योगा, यू से यूनानी और एस से सीधा एंड एच से होम्योपैथी, ठीक है। ये आपको पांच टर्म याद रखना है, फाइव फिंगर्स, ठीक है। देखिए इंडिया के द्वारा ये ट्रेडिशनल मेडिसिन को मतलब कि बूस्टअप करने के लिए, स्ट्रेंथन करने के लिए क्या क्या आपको इनिशिएटिव लिया गया है। तो देखिए नेशनल आयुष मिशन चल रहा है, ये ध्यान रखिएगा। ये मेंस में लिख सकते हैं, प्री में तो ऐसे करके पूछेगा नहीं, अगर पूछना हो तो इसके अंदर जाकर पूछेगा, जो कि इसमें दिया नहीं है। आयुष एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल है, ठीक है, ये परिषद है, ये ध्यान रखना है। एक आयुष स्वास्थ्य योजना भी है, इसको भी आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। और देखिए यहाँ पे आयुष ये इंफॉर्मेशन सेल भी बनाया गया है, ठीक है, इसको भी ध्यान रख सकते हैं। देखिए मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के द्वारा ये जो भी आयुर आयुर्वेद का आहार प्रोडक्ट चल रहा है, ठीक है, खाने वाला फूड प्रोडक्ट, तो उसको रेगुलेट करने के लिए फसाई के द्वारा मिलकर इन्होंने कुछ अपना गाइडलाइन वगैरह जारी किया है, ये देख लीजिएगा। देखिए traditional knowledge and digital library भी ये आपको खोला गया है।
तो ये एक तरह का डिजिटल लाइब्रेरी है, ठीक है, वर्चुअल लाइब्रेरी जैसे होता है। तो उसमें मान लीजिए पूरा कौन कौन सा प्रैक्टिस कैसे किया जाएगा एनिमेशन के थ्रू बनाकर दिखा सकते हैं, या पूरा उसको डाटा डिजिटलाइज रखा जाएगा, क्या स्किल है वो सब। एक डाटाबेस है इंडियन ट्रेडिशनल नॉलेज का, जो कि 2001 में इस डिजिटल लाइब्रेरी को स्टेब्लिश किया गया था। किसके द्वारा? तो council of scientific and industrial research के द्वारा। और ये देख सकते हैं आयुष मिनिस्ट्री दोनों मिलकर इस ट्रेडिशनल नॉलेज डिजिटल लाइब्रेरी को बनाए थे, ठीक है। एक तो ये P C I M and H, ये आपको बहुत न्यूज़ में रह रहा है। ये देखिए यहाँ पे pharmacopoeia communication for Indian medicine and homeopathy. तो यहाँ पे आप देखिएगा तो इंडिया का क्या मेडिसिन और कैसा होम्योपैथी का ये मतलब कि हमारे यहाँ पे चल रहा है, उस चीज़ के लिए एक कमीशन बनाया गया है, फार्माकोपिया कमीशन। फार्मा का मतलब दवा से रिलेटेड है। इसका हेडक्वार्टर गाजियाबाद यूपी में है। और देखिए ये एक तरह का सबऑर्डिनेट ऑफिस है, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंतर्गत ही आता है। तो ये ध्यान रखना है, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंतर्गत आता है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट हम लोग का टॉपिक्स है टीबी। तो ये आपको ट्यूबरक्लोसिस बहुत ही न्यूज़ में रहा है, तो उसको हम लोग देखते चलते हैं ये टीबी वाला टॉपिक्स। तो देखिए डब्ल्यू एच ओ के द्वारा अभी एक नया गाइडलाइन जारी किया गया है to support national strategic planning N S P for TB. Tuberculosis के लिए जो हम लोग का किसी भी देश का नेशनल स्ट्रेटेजिक प्लानिंग जो होता है उसके लिए गाइडलाइन जारी किया गया है, आप किस तरह से टीबी को टैकल करिएगा, ठीक है। तो एक स्मार्ट अप्रोच है, ठीक है। एस से स्पेसिफिक, एम से ये मेजरेबल, और ए से अटेनेबल, are से आपको रियलिस्टिक, और टी से आपका टाइम बाउंड। तो ये ध्यान रखना है आपको, ठीक। देखिए क्या क्या है इसमें, specific, measurable, attainable, realistic and time bound. ये मेंस में भी आप लोग यूज कर सकते हैं, तो ये चीज़ को ध्यान रखना है। देखिए टीबी जो है आपको होता कैसे है, सबसे पहला कोई भी बीमारी है जो भी ये बायोलॉजी से रिलेटेड, तो उसको वायरस जैसे वैक्सीन है तो उसके बारे में कौन सा वैक्सीन है, डीएनए आरएनए है, तो ये बीमारी कैसे होता है, उसमें क्या इफेक्ट होता है, ये चीज़ देख लेना है, ठीक है। तो देखिए ये जो है आपको बैक्टीरिया के होता है, बैक्टीरिया के द्वारा होता है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस पूरा नाम है, और टीबी को ट्यूबरक्लोसिस बोला जाता है, ठीक है। ये जो है आपका फेफड़ा लंग्स को बहुत ज़्यादा ये इफेक्ट करता है, तो ये ध्यान रखना है, लंग्स को इफेक्ट करता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। अगर स्टेटमेंट बनाया जाए TB is caused by virus तो गलत होगा, इट अफेक्ट द लंग तो स्टेटमेंट करेक्ट होगा। टाइप देखिए एक पुल्मोनरी टीबी होता है, एक एक्स्ट्रा पुल्मोनरी टीबी होता है, एक देखिए दो तरह का टीबी हो गया, मतलब एक एक्स्ट्रा भी हो जाएगा उसमें, मतलब कि आपको लंग्स के साथ साथ और भी आपको ऑर्गन को इफेक्ट करेगा, इसमें केवल लंग इफेक्ट करेगा। तो इसको रोका कैसे जाए, तो उसके लिए बीसीजी वैक्सीन बनाया गया। अभी ये उतना वैक्सीन मतलब कारगर नहीं साबित हो रहा है, ये आपको बर्थ टाइम पे दिया जाता है, जैसे कोई बच्चा जन्म लिया ना उसी समय दे दिया जाएगा। देखिए तो टीबी में कुछ ऐसा है मतलब कि ड्रग रेसिस्टेंट भी हो गए हैं, मतलब दवा भी खा रहे हैं फिर भी आपको ये टीबी ठीक नहीं हो रहा है, तो इसको डिवाइड किया गया, कैटेगराइज किया गया है मल्टी ड्रग रेसिस्टेंस टीबी, ठीक है, फिर एक्सटेंसिवली ड्रग रेसिस्टेंस टीबी। तो देखिए एक है कि मतलब कि उसको रेसिस्ट कर रहा है, एक है कि एक्सटेंसिवली रेसिस्ट कर रहा है, एकदम दवा काम ही नहीं करेगा। एक है टोटली ड्रग रेसिस्टेंट टीबी, मतलब कि उससे वो ड्रग से कुछ ठीक ही नहीं होगा। तो ये चीज़ है। देखिए इंडिया का कौन कौन सा मतलब कि इनिशिएटिव है, एफर्ट लाया गया है आपको टीबी को कंट्रोल करने के लिए। तो नेशनल स्ट्रेटेजिक प्लान है एनएसपी 2017 से 25 तक है, इसको ध्यान रखना है, ठीक है। ग्लोबल लेवल पर देखिएगा मॉस्को का डिक्लेरेशन है 2017 में जो आया था, 2030 तक एलिमिनेट करने का प्लान रखा गया है, लेकिन हम लोग टीबी को इंडिया में 2025 तक एलिमिनेट करने का प्लान रखे हैं, ये चीज़ को ध्यान रखना है। ग्लोबल लेवल पर डब्ल्यू एच ओ के द्वारा इन टीबी स्ट्रेटजी भी चलाया गया है, ठीक है। Find dot treat dot all hashtag end TB, तो ये भी एक कैंपेन चलाया गया था, देख सकते हैं। देखिए इंडिया के द्वारा नेशनल टीबी एलिमिनेशन प्रोग्राम भी चलाया गया है। निक्षय पोर्टल, ये याद रखिएगा, निक्षय जो वर्ड है ये टीबी से रिलेटेड है, इसको आप लोग को अच्छे से याद रखना है। जैसे निक्षय पोषण योजना भी है तो ये भी टीबी से रिलेटेड ये है। टीबी फ्री इंडिया कैंपेन चलाया गया है। ये पैथो डिटेक्ट किट, ये आपको ध्यान रखना है, एक तरह का किट है, जैसे कोविड नाइन्टीन का किट आप लोग दिख रहे थे, तो टीबी का पैथो डिटेक्ट की भी है, ये किट है। एक ये टर्म दिया हुआ था बी पी ए एल, ये एंटी टीबी रेजिमेन का एक शॉर्ट मतलब कि ये चीज़ है, ठीक है। एंटी टीबी मतलब टीबी के अगेंस्ट में एक रेजिमन है, तो इसको ध्यान रखिएगा। अगर कोई टर्म ऐसा पूछ लिया कि B P L was in news what is this, तो ये एंटी टीबी रेजिमेन है, तो इसको ध्यान रखना। नेक्स्ट है ए एम आर, जो कि बहुत ही न्यूज़ में रहा है, एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस बहुत ही खतरनाक होते जा रहा है ये। तो ये न्यूज़ में क्यों रहा है, तो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा एक ग्लास रिपोर्ट जारी किया गया है, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म क्या है, global anti microbial resistance and use surveillance system. देखिए एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस और उसका सर्विलांस कैसा चल रहा है, उसी से रिलेटेड रिपोर्ट डब्ल्यू एच ओ के द्वारा लाया गया है। तो ये A M R anti microbial resistance क्या होता है, देखिए रेसिस्टेंस वर्ड में ही है और माइक्रोब का है और एंटी है तो मतलब किसी ड्रग के अगेंस्ट में ये बैक्टीरिया जो अपना रेसिस्टेंस डेवलप कर लेते हैं, मतलब कि कोई भी ये दवा खाइए और वो जो बैक्टीरिया या वायरस है उसको मतलब कि आपको उस दवा का इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। देखिए ability of a micro organism, जैसे कि बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया या कोई भी ये प्रोटोजोआ भी हो सकता है, to stop an anti microbial from working against it. तो मान लीजिए जो बैक्टीरिया वायरस के चलते जो बीमारी हुआ है, अगर आप मान लीजिए कोई दवा खा रहे हैं ये माइक ये एंटी माइक्रोबियल चीज़, तो वो जो है आपको उसके अगेंस्ट में काम ही नहीं करेगा, मतलब बैक्टीरिया को कोई इफेक्ट नहीं होगा। तो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म का एक एबिलिटी है जो कि डेवलप कर लेते हैं। तो इसलिए आपको दवा जो है एकदम प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में खाना रहना चाहिए, जितना डोज है उतना खाइए। और आपको ऐसा नहीं है कि छोटा सा कुछ भी थोड़ा सा ये बीमारी हुआ तो उसके लिए दवा खा लिए। अगर छोटा मोटा कोई चीज़ है तो उसके लिए पहले आप शरीर को खुद से रेसिस्ट करने दीजिए, जब नहीं होगा तब दवा खाइए। देखिए ये पब्लिक हेल्थ थ्रेट में टॉप टेन में आता है ग्लोबल लेवल पे, तो ये भी एक कंसर्न बना हुआ है, top ten global public threat में है। देखिए ये इंडिया लेवल पे कुछ इनिशिएटिव लिया गया, ग्लोबल लेवल पे, तो ग्लोबल लेवल पे देखते हैं, ये global action plan on anti microbial resistance किया गया है। वन हेल्थ प्रोजेक्ट चलाया गया। देखिए वन हेल्थ प्रोजेक्ट आगे देखने को भी मिलेगा, इसमें एनिमल के भी हेल्थ को लेकर चलना है और ये आपको मनुष्य के हेल्थ को भी लेकर चलना है। देखिए अगर मान लीजिए कोई एनिमल इफेक्ट हो रहा है उसका हेल्थ, जैसे मान लीजिए काऊ हुआ, तो उसके थ्रू आप लोग बहुत सारा प्रोडक्ट लेते हैं, मिल्क हुआ, कर्ड हुआ, तो वो सब आपको भी हेल्थ को मतलब इम्पेक्ट कर सकता है। ये डब्ल्यू एच ओ और ये आपको फाओ, ये फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये चलाया जा रहा है। एक है global antibiotic research and development partnership. तो देखिए एंटीबायोटिक जो ये चीज़ खाते हैं हम लोग उसको लेकर रिसर्च और डेवलपमेंट पार्टनरशिप किया गया, ठीक है। इंडिया लेवल पर क्या किया गया तो एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस पे एक नेशनल प्रोग्राम किया गया है। और ये देखिए कंटेनमेंट करने के लिए 2012 से 17 पाँच साल का है। National action plan on AMR है, ठीक है। जैसे national action plan on TB हम लोगों ने देखा था, उसी तरह से एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस पे है। रेड लाइन कैंपेन, इसको जरूर ध्यान रखिएगा, रेड लाइन कैंपेन ये फसाई के द्वारा फूड सेफ्टी ये अथॉरिटी ऑफ इंडिया, ये एक उसके गाइडलाइंस आया है। जैसे कि फूड प्रोडक्ट आता है ना तो उसमें ये चीज़ मतलब कि एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस या वगैरह कुछ कुछ किस तरह का उसमें चीज़ें डालना है ताकि लोग अवेयर हो, उसके लिए भी लाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए ये आपको M R N A vaccine news में रहा है, self amplifying messenger R N A vaccine, ठीक है। तो ये कौन सा मतलब कि वैक्सीन है उसको हम लोग देखते हैं। आर एन ए है, जरूर ध्यान रखिए, डी एन ए नहीं है। तो देखिए ये अभी न्यूज़ में क्यों है, तो आपको A R C T one hundred fifty four ये एक वैक्सीन डेवलप किया गया है जो कि आपको कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट में वर्क करेगा। किसके द्वारा, तो आर्कटस थेराप्यूटिक्स होल्डिंग्स जो यूएसए का है उसके द्वारा ये डेवलप किया गया और अच्छा रिजल्ट भी दिखा रहा है ये। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ देखिए कन्वेंशनल वैक्सीन और आरएनए वैक्सीन में क्या डिफरेंस है। जैसे डीएनए वैक्सीन भी आप लोग पढ़ते होंगे, तो कन्वेंशनल में क्या होता है कि कोई भी मान लीजिए आपका जिसको भी ये देना है मनुष्य को, उसके बॉडी में ये एक वायरस या बैक्टीरिया का एक वीकेंड फॉर्म मतलब कमज़ोर फॉर्म उसमें इंजेक्ट कर दिया जाता है। जिस जैसे मान लीजिए जिस वायरस के चलते या बैक्टीरिया के चलते जो आपको बीमारी हो रहा है उसी वायरस का एक वीकेंड फॉर्म मतलब कमज़ोर रूप का आपके बॉडी में डाल दिया जाएगा ताकि वो जो वायरस आएगा तो ये वायरस उसके अगेंस्ट में लड़ेगा। ये कन्वेंशनल होता था। लेकिन आरएनए में देख लीजिए, डीएनए आप लोग गूगल पे सर्च करके भी देख सकते हैं। देखिए वायरस का ही एक पार्ट यूज करते हैं, उसका एक उसी का जीन रहेगा to stimulate and immune response. तो जो इम्यूनिटी है उसको मतलब कि आपको स्ट्रेंथन कर सके, इम्यूनिटी बढ़ा दे, तो उसमें से कोई ऐसा उस वायरस का कोई स्पेसिफिक जीन लेकर हम लोग इसमें यूज करते हैं, जैसे कि फाइजर और मॉडर्ना ने वैक्सीन बनाया था अभी कोविड नाइन्टीन में। उसी तरह ये आरएनए हो गया तो एम आर एन ए तो मैसेंजर वाला हो गया। तो इसमें जैसे encode spike protein of corona virus, जैसे कोरोना वायरस था तो उसका स्पाइक प्रोटीन को लेकर ये बन रहा था, तो ये भी चीज़ आप लोग ध्यान दे सकते हैं। देखिए जैसे ये C E to protein पूछा हुआ था ये आपको यूपीएससी में, तो सिंपल सा क्वेश्चन था, इतना डिटेल भी नहीं पूछता है तो भी ध्यान रखना है। तो देखिए यहाँ पे ये self amplifying M R N A vaccine जो कि आपको ट्रेडिशनल एम आर एन ए है उस पर कुछ कुछ मतलब कि इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा, तो ये सेल्फ एम्पलीफाई करेगा, ठीक है। ये चार एक्स्ट्रा प्रोटीन को इनकोड कर लेगा। तो देखिए इसमें क्या है कि जैसे मान लीजिए वो इनकोड करते जाएगा तो उसका इफेक्ट कम होगा कोरोना का। तो मान लीजिए चार गुना, ये आप समझ सकते हैं एक तरह से जनरल टर्म में। एडवांटेज क्या हुआ, तो इसको स्टोर करना ईजी है एमआरएनए वैक्सीन को, और ये आरएनए का जो आपको डोज है वो मिनिमाइज होगा, कॉस्ट भी कम पड़ेगा। और डीएनए वैक्सीन क्या होता है, थोड़ा सा आरएनए से स्टेबल तो होता है, लेकिन और आप लोग जाकर इसका फीचर ये पीडीएफ में या आप गूगल पे भी जाकर देख सकते हैं। I think ये पीडीएफ में देना होना चाहिए। ये जैसे एडवांटेज है, क्या एडवांटेज होगा ये देख सकते हैं आप लोग इसमें, नॉन इन्फेक्शियस सेफ होगा वो सब। जैसे यहाँ पे डीएनए आरएनए वैक्सीन के बारे में कुछ कुछ चीज़ दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप लोग जाकर पढ़ लेंगे। देखिए ये डीएनए वैक्सीन के पास पोटेंशियल होता है, जो होस्ट सेल जीनोम है जिसमें मतलब कि डालना है ये जिसके बॉडी में, उसमें जाकर इंटीग्रेट हो जाता है। तो इस चीज़ को आपको जाकर समझना है। देखिए वन हेल्थ मैंने अभी बताया, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा डायग्राम दिया हुआ है, देख सकते हैं। ये Environment है आपका, जिस Environment में आप रह रहे हैं, तो मान लीजिए एनिमल भी रह रहा है, ह्यूमन भी रह रहा है, तीनों का एक जहाँ पे ये कोइंसाइड करेगा उस चीज़ को लेकर हम लोग मतलब कि तीनों को कोऑर्डिनेट करके हेल्थ को तीनों को एक साथ लेकर चलेंगे। ऐसा नहीं कि ह्यूमन के हेल्थ पर ध्यान दे रहे हैं तो एनिमल के हेल्थ को भी लेकर चलना है और Environment को भी सस्टेनेबल बनाते रहना है। ऐसा नहीं कि Environment को एकदम पॉल्यूट किए जाते रहें, तो फिर इससे ये दोनों का भी इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। तो इस चीज़ को आप लोग समझिए। यहाँ देखिए one health joint plan and action 2022 से 26 तक चलाया गया है। चार ऑर्गेनाइजेशन मिलकर चलाए हैं, यूनाइटेड नेशन का ये food and agriculture organisation, United Nation Environment programme और W H O world health organisation, W ये world organ for animal health, ये जरूर याद रखिएगा। तो यूपीएससी क्या करेगा, दो सही दे देगा, एक दो गलत दे देगा, तो ये पूछा जा सकता है, ठीक है। जैसे tree city of the world पूछा था हार्वर्ड डे फाउंडेशन, और एक और कोई अच्छा सा मतलब कि ये आपको ऑर्गेनाइजेशन का नाम देता था जो कि गलत था। तो ये देखिएगा, हेल्थ को थ्रेट को रोकने के लिए ये वन हेल्थ लाया गया है। इसमें एनिमल हेल्थ और ह्यूमन हेल्थ दोनों को ध्यान रखना है, क्योंकि दोनों का ये जो डिपेंडेंसी Environment पे ही है और दोनों एक दूसरे के साथ ये इंटरडिपेंडेंट है, मतलब एक साथ ही ये चीज़ काम करेंगे। तो देखिए ये वन हेल्थ ये आपको कंसेप्ट को लेकर वर्ल्ड लेवल पे क्या किया जा रहा है, तो यहाँ पे पिलांसबर्ग रिजोल्यूशन आपको 2001 में साइन किया गया था। Pilanesberg one health one world one health भी लाया गया है, ये भी ध्यान रखना है, वर्ल्ड लेवल पे है। National framework for one health 2021 by ये फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, तो उसके द्वारा लाया गया है ये आपको नेशनल फ्रेमवर्क, ठीक है। देखिए इंडिया के द्वारा कौन कौन सा इनिशिएटिव लिया गया है, आपको तो मेंस में लिखना होगा तो इंडिया का तो जरूर लिखिएगा। वन हेल्थ सपोर्ट यूनिट लाया गया है, ठीक है, support unit. National mission और बायोडाइवर्सिटी एंड ह्यूमन वेलबींग, ये प्राइम मिनिस्टर का जो S T I S C office है Science and Technology वाला, उसके द्वारा लाया गया है। National mission on biodiversity and human wellbeing, ठीक है। और आपको डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा वन हेल्थ प्रोजेक्ट भी चलाया गया है, तो इसको ध्यान रखना है। पिलांसबर्ग रिजोल्यूशन मान लीजिए पूछ लिया तो आप बोलिएगा कहाँ से आया, तो ये वन हेल्थ वाला टॉपिक से आ रहा है, ठीक है। First ever fungal priority pathogen list, तो ये देख लेना है।
देखिए यहाँ पे फंगल का लिस्ट जारी किया गया है, प्रायोरिटी फंगल लिस्ट। तो ये देखिए डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जारी किया गया, ये तो आपको I think ये ध्यान दे सकते हैं। ये वर्ल्ड लेवल पे अगर मान लीजिए हेल्थ से रिलेटेड है तो फंगल पैथोजन देखिए ये पब्लिक हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा थ्रेट बन गया है। चार क्लासेस किया गया है anti microbial sorry anti fungal medicine जो अवेलेबल है इंडिया में, ये वर्ल्ड लेवल पे। एक है एजोल करके है, एक इकाइनो कैंडीज कैंडिन्स है, एक पायरीमाइडिन्स है, ठीक है, एक पोलिनियंस पोलिन्स है। चार इसको ध्यान रख सकते हैं, मतलब इतना साइंटिफिक तो नहीं पूछेगा लेकिन आप लोग ध्यान दीजिएगा। नाइनटीन फंगी कैटेगराइज एज, देखिए तो उन्नीस को फंगी को ये कैटेगराइज किया गया, एक क्रिटिकल प्रायोरिटी लिस्ट में डाला गया है, एक है हाई प्रायोरिटी लिस्ट में डाला गया, एक मीडियम में डाला गया है, ठीक है। इसको थोड़ा पीडीएफ में आप लोग जाकर ये देख सकते हैं। जैसे देखिए cellular living, anti cellular living में वायरस आता है और ये पैरासाइट प्रोटोजोआ फंगी प्रोकैरियोटिक सेलुलर में आता है, लिविंग वाला में आता है, ठीक है। और नॉन लिविंग वायरस को आपको भी पता है जब तक कोई होस्ट नहीं मिलेगा तो वो मतलब कि उसके साथ जीवित नहीं रह पाएगा। यहाँ देख सकते हैं ये क्रिटिकल वाले में कुछ कुछ नाम दिया हुआ है, इतना डिटेल में तो पूछेगा नहीं, लेकिन आपके लिए थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए कि तीन लिस्ट में बांटा गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में है फूड सेफ्टी। तो ये आपको फसाई के द्वारा आपको कुछ लाया गया है, यहाँ देखिए ये स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स लाया गया दो हज़ार इक्कीस बाईस का। तो एक तरह का इंडेक्स है, मतलब कि किस तरह का फूड सेफ्टी लेकर ये एक रैंकिंग किया गया है, ठीक है। इसमें पैरामीटर भी आप लोग जाकर ये पीडीएफ में देख सकते हैं। जिसमें देखिए proper food safety ecosystem develop हो देश में, इसके लिए लाया गया है, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप रैंकिंग में देखिएगा तो लार्ज स्टेट में टॉप में तमिलनाडु है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। साउथ में अच्छा मतलब कि फूड सेफ्टी को लेकर काम किया जा रहा है। स्मॉल में देखिएगा तो भी साउथ में ये गोवा है। यूनियन टेरिटरी में देखिएगा तो जम्मू एंड कश्मीर, ये भी हाल ही में क्रिएट हुआ है, आपको भी पता है, लद्दाख और जम्मू एंड कश्मीर। आर्टिकल नंबर बताइए कितना कितना को ये ब्रोगेट किया गया था। फसाई देखिए न्यू दिल्ली इंडिया में इसका हेडक्वार्टर है। ये जो रिपोर्ट है आपको हर साल निकलता है, एनुअली है। और ministry of health and family welfare M O H F W के अंतर्गत ये जो है आपको स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स निकाला जाता है, ठीक है, फसाई के द्वारा। देखिए राइस फोर्टिफिकेशन, एक होता है बायो फोर्टिफिकेशन और एक होता है राइस फोर्टिफिकेशन। या जैसे कि देखिए मान लीजिए कोई सीड है, उसी को शुरू में ही मतलब उसको क्रॉपिंग करने के पहले ही उसमें फोर्टिफिकेशन कर दें तो उसको बायो फोर्टिफिकेशन कहते हैं, ठीक है। और एक है जैसे कि चावल उग गया क्रॉप, मतलब आपने उसको काट लिया, अब उसको आपने धान से पैडी से राइस बना लिया, अब उसको फोर्टिफाइड करना है तो इसको राइस फोर्टिफिकेशन बोलते हैं। उसमें कुछ होता है ना माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, विटामिन को ऐड करना, जैसे चावल में क्या मिलता है, केवल कार्बोहाइड्रेट मिलता है, फैट वैट मिलता है, प्रोटीन तो मिलता नहीं है, कोई विटामिन तो मिलता नहीं है, तो उसको ऐड किया जाए ताकि लोग जो है यहाँ चावल ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। तो ये चीज़ मतलब कि ये टेक्नोलॉजी डेवलप किया गया है। देखिए department of food and public distribution, इसके द्वारा आपको कुछ ऑपरेटिंग प्रोसीजर आपको जारी किया गया है ताकि क्वालिटी जो है आपको डिजायर क्वालिटी स्टैंडर्ड मेंटेन किया जाए राइस फोर्टिफिकेशन के इम्प्लीमेंटेशन को लेकर। तो इतना ज़्यादा राइस फोर्टिफिकेशन आजकल चल रहा है तो उसमें ऐसा नहीं हो कि मतलब क्वालिटी ख़राब हो, इसके लिए ये चीज़ लाया गया है, ठीक है। पैकेजिंग किया जाता है तो देखिए प्लस एफ लोगो उस पैकेज पर अगर लिखा होगा और लेबल किया होगा तो वो राइस फोर्टिफिकेशन किया हुआ है, ठीक है। उसका टैग लाइन आएगा संपूर्ण पोषण स्वस्थ जीवन, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। राइस फोर्टिफिकेशन क्या होता है तो process of adding micro nutrients to rice, जो मैंने शुरू में लेट टर्म में बता दिया वही चीज़ है जनरल में, जैसे आयरन को ऐड कर देते हैं, ये फोलिक एसिड को, विटामिन बी ट्वेल्व को ऐड किया जाता है, तो इसे राइस फोर्टिफिकेशन कहा जाता है। बायो फोर्टिफिकेशन मैंने बता दिया, आप लोग ये दोनों के बीच में अगर डाउट हो तो जाकर देख सकते हैं, उसमें गूगल पे शॉर्ट में दिखने को मिल जाएगा, थोड़ा सा क्यूरियोसिटी आप लोग भी जगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए फूड फोर्टिफिकेशन तो वही है, ये इसेंशियल माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के कंटेंट को डिलिबरेटली इंक्रीज करना। तो मान लीजिए राइस में किया तो राइस फोर्टिफिकेशन, और फूड हो गया सभी चीज़ के लिए फूड, मान लीजिए गेहूँ में करना चाहते हैं, किसी और सब्जी में करना चाहते हैं, तो ये फूड फोर्टिफिकेशन हो गया, ठीक है। टेक्नोलॉजी, किस किस टेक्नोलॉजी के तहत ये फोर्टिफिकेशन किया जा रहा है, तो देखिए एक है डस्टिंग और एक है कोटिंग एंड एक्सट्रूजन। तो इंडिया में एक्सट्रूजन के थ्रू ज़्यादा टेक्नोलॉजी यूज किया जाता है, एक्सट्रूशन वाला। तो देखिए यहाँ पे है डस्टिंग। डस्टिंग का मतलब है ना राइस ग्रेन का जो सरफेस है, जैसे मान लीजिए आप चावल यहाँ पे इतना छोटा रहेगा, उसके सरफेस पे ये चीज़ को ऐड कर दिया जाएगा, ठीक है, डस्ट के रूप में, मतलब नहीं होता है चिपक जाएगा, वो है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के थ्रू ये किया जाता है, ठीक है। देखिए एक है कोटिंग एंड एक्सट्रूजन। तो कोटिंग का मतलब होता है एक लेयर चढ़ा देना, एक्सट्रूजन दो स्टेप का प्रोसेस होता है। सबसे पहले जो कर्नल होगा उसको फोर्टिफाइड करेंगे, ठीक है, उसके बाद उसको हम लोग जो नॉन फोर्टिफाइड राइस है उसके ऊपर मतलब कि ब्लेंड करके चढ़ा देंगे। मान लीजिए ये है और यहाँ पे छोटा छोटा ये हो गया, इसको उसमें चिपका देंगे, तो ये वाला हो गया कोटिंग, पूरा लेयर ही बना देंगे, ये चीज़ है। नेक्स्ट है ओ आर एस, तो ये आपका ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन, ये आपको दिलीप महालनोबिस जो है उनके द्वारा ये किया गया था, इनको पोलिन प्राइज भी दिया गया था, ये इंपॉर्टेंट है, आप लोग देख सकते हैं। ये आपको क्या होता है, सिंपल सा टर्म है, इलेक्ट्रोलाइट्स और ये कार्बोहाइड्रेट्स का ये मिक्सचर होता है। कार्बोहाइड्रेट जैसे शुगर का फॉर्म हो सकता है और इलेक्ट्रोलाइट में साल्ट हो सकता है जैसे पोटेशियम, सोडियम, ये सबको वाटर में ये डिजोल्व करके ये oral rehydration solution O R S बनाया जाता है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं ये कुछ कुछ डिजीज है, वायरल डिजीज हो गया, बैक्टीरिया डिजीज हो गया, पैरासाइटिक या प्रोटोजोआ डिजीज हो गया, तो ये चीज़ है। देखिए अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो please subscribe this channel and दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। हम लोग अच्छा अच्छा कंटेंट आप लोग लेकर आएंगे। कुछ इंप्रूवमेंट करने का आपका ये हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, फीडबैक भी दे सकते हैं, हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, यहीं चैनल सर्च करिएगा टेलीग्राम पर मिल जाएगा। हम लोग वहाँ पे ये नोट्स पीडीएफ थ्रू वहाँ पे ये कर देते हैं, आपको शेयर कर देते हैं, तो ज़रूर जाकर देख सकते हैं, ठीक है। देखिए आगे हम लोग देखते हैं फ्रेंड, ये वायरल डिजीज़ ये शॉर्ट है तो इसको फास्टली करने का प्रयास करेंगे। आप लोग अगर थोड़ा डिटेल में इसका वायरल डिजीज़ पढ़ना चाहते हैं तो पीडीएफ में जाकर देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए आगे, और ये जो iaspcspossibly है premamworldcivil चैनल का इनिशिएटिव है, वहाँ पे हम लोग यूपीएससी का आपको जैसे कि पीडीएफ फॉर्मेट में इसको डिस्कस कर लिए थे और पीवाईक्यू भी डिस्कस कर रहे हैं, ईपीएफओ के लिए भी कर रहे हैं, तो आप लोग वहाँ से भी जुड़ सकते हैं। देखिए वायरल डिजीज़ में मंकी पॉक्स पहला ये हम लोग का टॉपिक्स है, तो ये public health emergency of international concern बन गया है, ठीक है, इंटरनेशनल लेवल का कंसर्न बना है हेल्थ इमरजेंसी को लेकर। ये आपको इसका डब्ल्यू एच ओ के द्वारा नाम बदल दिया गया है क्योंकि ये मंकी, देखिए ये नाम में ही लग रहा है कि मंकी के द्वारा हो रहा है, तो थोड़ा रेसिस्ट टाइप का लग रहा है किसी जानवर को मान लीजिए आप बदनाम करने के लिए, इसके लिए एम पॉक्स नाम लाया गया। तो उसी तरह से जो कोरोना वायरस था ना, तो वो आपको कोविड नाइन्टीन कर दिया गया, उसी तरह से इसको नाम किया गया। जूनोटिक डिजीज है, ठीक है, ये वायरस के द्वारा होता है, इसको ध्यान रखना है। जूनोटिक कौन सा होता है कि जानवर से ह्यूमन में आ जाए, इसको जूनोटिक बोलते हैं। एक होता है कंटेजियस, तो कंटेजियस का मतलब होता है जो कि बहुत ही मतलब कि ये फैल सकता है आपको। ये देखिए animal to human transmission can occur, तो यही वाला है जूनोटिक डिजीज। देखिए नेक्स्ट है H P V human papilloma virus, ये भी बहुत न्यूज़ में रहा है पपिलोमा वायरस, इससे सर्वाइकल कैंसर हो रहा है, ये वीमेन में देखने को मिलता है ये, ठीक है। यहाँ पे सर्वावैक, ये आपको कंट्री का फर्स्ट ये quadrivalent human papilloma virus vaccine बनाया गया, ठीक है। तो एक तरह का वाय-, ये वायरस है सर्वावैक, तो सर्वाइकल कैंसर आपको ध्यान रखना है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा बनाया गया है। ये जो वायरस है सेक्सुअली ट्रांसमिट होता है और ये जो वीमेन में होता है सेक्सुअली पार्ट में होता है और आई थिंक यूट्रस में होता है, ये आप लोग गूगल पे भी जाकर देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ये एपस्टीन बार वायरस, ठीक है, ये भी बहुत ही खतरनाक बीमारी है, देख सकते हैं ये एपस्टीन बार वायरस, इससे ब्रेन कैंसर तक देखने को मिलता है और जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है वो भी अफेक्ट होता है। और देखिए यहाँ पे जो न्यूरोनल सेल है, जो न्यूरॉन वाला सेल है, उसको इन्फेक्ट करता है, ठीक है। तो ये कैंसर कॉजिंग ब्रेन कैंसर और नर्वस सिस्टम को याद रखना है, एपस्टीन बार वायरस तो पूछ जाएगा टर्म इन न्यूज में तो हो जाएगा, तो ये आपको कर लेना। ज़ॉम्बी वायरस, देखिए यहाँ पे परमाफ्रॉस्ट के थॉविंग होने से ये ग्लोबल टेम्परेचर जो राइज कर रहा है ग्लोबल वार्मिंग, उसके कारण ये इन्फेक्शियस होते जा रहा है। तो ये ज़ॉम्बी वायरस को आप लोग गूगल पे भी जाकर देख सकते हैं। एम वी डी, ये मार्बर्ग वायरस डिजीज है, ठीक है, ये भी बहुत न्यूज़ में रहा है, घाना में केस देखने को मिला है। Highly infection infectious haemorrhagic fever है, ठीक है, इसमें सबसे ज़्यादा ये देखने को मिलेगा 88% फेटल रेट है, मतलब कि 100 लोग हो रहा है तो 88 लोग मर सकते हैं, कोई भी वैक्सीन अवेलेबल नहीं है, सबसे ज़्यादा दिक्कत है। फ्रूट बैट जो होता है इसका कैरियर है, फ्रूट बैट्स, इसको ध्यान रखना है। इबोला फैमिली का ये वायरस है, ठीक है, तो इसको भी आपको ये याद रखना है। देखिए एक है अफ्रीकन स्वाइन फीवर, ये बिहार में केस देखने को मिला था आई थिंक, नहीं बिहार में ये वाला दिख, हाँ अभी भी देखने को मिला है। हाईली कंटेजियस है, मतलब ये बहुत ज़्यादा स्पीड होता है और ये डेडली वायरल डिजीज है, वायरल्स के थ्रू होता है। पिग्स और वाइल्ड बोर में, मतलब कि सुअर बोर में ज़्यादा देखने को मिलता है। हंड्रेड परसेंट फेटल रेट है। तो यहाँ पे देखने को मिल रहा था ना, ये जितना सुअर था वो लोग काट काट के मार दे रहे थे, तो ये बड़ा मतलब थोड़ा सा ज़्यादा ये न्यूज़ में चला था, अगर न्यूज़पेपर आप फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा। टोमेटो फीवर ये केरला, तमिलनाडु, हरियाणा, उड़ीसा में बहुत ज़्यादा केस देखने को मिला है। इसमें क्या होता है कि फीवर हो जाता है, जॉइंट पेन होता है, रेड टोमेटो राइक ये लाइक रैसेज, तो बॉडी पे रैसेज पड़ जाता है लाल लाल और टमाटर के जैसा कलर। पाँच साल से कम बच्चे और एडल्ट में जिसका कि इम्यूनिटी जो है कम है उसी को ज़्यादा ये करता है ये इफेक्ट, ये बूढ़े लोग में कम देखने को मिलता है। L S D lumpy skin disease, आप लोग भी देखते होंगे जो कैटल होते हैं उनके जो स्किन है ये लटक जाते हैं गर्दन वाला, तो कैटल बुफेलो में ये ज़्यादा देखने को मिलता है। वेक्टर बॉर्न डिजीज है, ये कैप्रीपॉक्स वायरस जो है उसके थ्रू होता है और होमोलोगस और लाइव एटेन्यूएटेड वैक्सीन इसका आईसीआर के द्वारा वैक्सीनेशन किया गया है, बनाया गया है। W S S B white spot syndrome virus, ये आपको DNA based highly contagious viral infection है, ये आपको प्रॉन्स क्रैब्स को अफेक्ट करता है, ठीक है, प्रॉन क्रैब्स को अफेक्ट करता है, ये मनुष्य मनुष्य में देखने को नहीं मिलता है। एक है porcine virus, xeno transplantation, I think आप लोग न्यूज़ में देखते होंगे। देखिए सुअर मतलब कि कोई भी एनिमल का अगर मान लीजिए लंग्स या कोई भी किडनी वगैरह कुछ भी निकाल कर और मनुष्य के जो कि मैच करता हो थोड़ा सा उसका शेप वगैरह उसका क्वालिटी, तो उसमें ट्रांसप्लांट करना, मतलब कि एनिमल से निकाल कर कोई बॉडी पार्ट ऑर्गन पार्ट या ह्यूमन में ट्रांसप्लांट करना, उसको जेनो ट्रांसप्लांटेशन बोलते हैं। इसमें देखिए हर्प्स वायरस ज़्यादा न्यूज़ में रहा है, पिक्स में ये देखने को मिला है। तो पिक्स में मान लीजिए हर्प्स वायरस है और उसका कोई आप बॉडी पार्ट लेकर अपने में लगा रहे हैं, एक न्यूज़ में भी देखने को मिला था शायद हार्ट नहीं ट्रांसप्लांट हुआ था, वो उनका डेथ हो गया था, तो ये सब आप लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट है कनाइन डिस्टेम्पर। देखिए ये जो है आपको टाइगर लायन जो है उसमें ये बहुत देखने को मिलता है, आप लोग ये न्यूज़ में देखते होंगे। इसका कोई भी इलाज अभी तक नहीं है, तो सीधे ये चीता या जो लायन है वो मर जाते हैं। तो अभी जो है आपको एशियाटिक लायन के लिए वैक्सीनेशन चालू किया गया है। ये कैनाइन डिस्टेम्पर वायरस जो है आपको Environment में भी इंपॉर्टेंट है। ये होता किसके द्वारा है? पैरामाइक्सो वायरस, इसको नाम याद रखिएगा पैरामाइक्सो वायरस। ये नर्वस सिस्टम को एकदम अफेक्ट कर देता है। आपको ये कुत्ता और पपी में ज़्यादा देखने को मिला है, सॉरी यहाँ पे हाँ ये कुत्ता और पपी में आजकल ज़्यादा देखने को मिल रहा है, ये टाइगर वगैरह में भी देखने को मिलता है। नेक्स्ट है ये एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम, ये आपको बिहार में भी केस देखने को मिलता था, मिला था बहुत सारा चिल लीची के वगैरह भी आप लोग उस समय न्यूज़ में देखे होंगे। लेकिन ये वो किससे होता है, चिल्ड्रन और यंग में ज़्यादा देखने को मिलता है। इसमें मेंटल स्टेटस जो है और वो बहुत ज़्यादा चेंज होता है, फीवर भी हो जाता है, तो ये चीज़ ध्यान रखना है, मेंटल स्टेटस और फीवर और एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम। नेक्स्ट है एवियन इन्फ्लुएंजा या बर्ड इन्फ्लुएंजा, आप लोग भी ये सब जानते होंगे, जैसे कि चिकन वगैरह खाने से, पोल्ट्री बर्ड से ये कंटेजियस है, ये फैलता है, एक मतलब ह्यूमन से जाकर ये किसी में भी ट्रांसमिट होने को देखने को मिलता है, वायरल डिजीज है, ठीक है। जैसे H five nine one, H five N two, ये सब जाकर आप लोग पी डी एफ में भी देख सकते हैं। ये अदर डिजीज आप लोग हम लोग देखते हैं। अफ्रीका में फर्स्ट मलेरिया वैक्सीन बन गया है, तो ये जो है मलेरिया आपको पैरासाइटिक के द्वारा होता है, मादा एनोफिलीज, फीमेल एनोफिलीज मस्कीटो जो है उसके काटने से होता है, ठीक है। ये ग्लोबल वैक्सीन अलायंस जो है उसको सपोर्ट किया है, गावी जिसको बोलते हैं, अमेरिका का फर्स्ट मलेरिया वैक्सीन बनाने में। नेक्स्ट है काला अजर, तो इसको ब्लैक फीवर बोला जाता है। देखिए यह प्रोटोजोआ के थ्रू पैरासाइटिक डिजीज है। इसमें देखिए आपको नेशनल काला अजर इलिमिनेशन प्रोग्राम चालू किया गया है। ये जो है आपको सैंड फ्लाई बैट्स के द्वारा काटने से ये फैलता है काला अजर। और आप लोग बताइए सीसी ये फ्लाई से कौन सा ये बीमारी होता है। देखिए ट्रेकोमा ये आँख का बीमारी है। ये मलावी में आपको फर्स्ट कंट्री है जो कि साउथ अफ्रीका में इसको एलिमिनेट कर लिया है। इंडिया ने 2017 में एलिमिनेट कर लिया था ट्रेकोमा को। ये कंटेजियस है, ठीक है, और इसमें ब्लाइंडनेस तक आपको देखने को मिल सकता है। या आई का इन्फेक्शन हो जाता है और ये बैक्टीरियम क्लाइमाइडिया क्लामाइडिया के द्वारा होता है ट्रेकोमाइटिस। ये पूरा नाम याद रखिएगा, नाम में ही है ये ट्रेकोमाइटिस, तो आपको पकड़ में आ जाएगा। डायबिटीज़ आई थिंक अब बहुत लोग ये आम हो गया है। ये इंसुलिन के आपको डिसबैलेंस होता है, ये एक तरह का हार्मोन है इंसुलिन, और क्रोनिक डिजीज है, ठीक है। और पेनक्रियाज अगर मान लीजिए जब मतलब कि जितना अच्छा लेवल का चाहिए ये इंसुलिन उतना अगर प्रोड्यूस नहीं कर पाता है तो ये निकल मतलब ये आपको डायबिटीज़ हो जाता है। ज़्यादातर ये एज बढ़ने से और खान पान सही नहीं रहने से और फैटी होने से ये ऑब्सेशन से भी होता है। ब्लड शुगर में ये मतलब कि आपको देख सकते हैं ये इंसुलिन जो है ब्लड शुगर को रेगुलेट करता है। टाइप वन टाइप टू टाइप का ये होता है। जो टाइप टू है डायबिटीज़ वो पंचानवे परसेंट लोगों में देखने को मिलता है। नेक्स्ट है सिगेला बैक्टीरिया, केरला में इसका केस देखने को मिला है सिगेला। तो ठीक है, ये बैक्टीरिया का जीनस है जो कि आपको सिगेलोसिस कहलाता है। इस इन्फेक्शन हो जाता है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल, मतलब कि इंटेस्टाइन जो है आंत वात में उसमें जाकर ये इम्पैक्ट कर देते हैं। इसके लिए कोई भी वैक्सीन अभी तक बना नहीं है, तो इस चीज़ को भी ध्यान रखना है। सिकल सेल एनीमिया नेक्स्ट है, जो जेनेटिक म्यूटेशन होता है, जैसे जीन वीन में ये चेंजिंग हो जाना, हम लोगों ने ऊपर सबसे शुरू में ही देखा था ये जीन सीक्वेंसिंग, जीन का ये सब बहुत सारा चीज़, तो उसमें आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और ये हीमोग्लोबिन जो है आपको haemoglobin in RBC to clump together, ठीक है। तो देखिए ये आरबीसी के शेप को चेंज कर देता है सिकल सेल एनीमिया। इससे ब्लड का जो फ्लो है वो ब्लॉक हो जाता है, और इसमें जब ब्लड का फ्लो ब्लॉक हो ब्लॉक हो गया तो समझ ही सकते हैं क्या होगा। तो ये बहुत ही खतरनाक बीमारी है, इसको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट में आइए, यहाँ पे आपको नेक्स्ट कुछ और न्यूज है, जैसे कि पेन प्लस स्ट्रेटजी लाया गया है। तो package of essential NCD intervention non communicable disease जो होता है, जैसे कि मतलब वो फैलता तो नहीं है, कम्युनिकेबल नहीं है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है। अफ्रीका इसको अडॉप्ट किया है ये पेन प्लस स्ट्रेटजी को, ये डब्ल्यू एच ओ के द्वारा 2010 में अडॉप्ट किया गया था, ठीक है। और एक ऐसा अप्रोच या स्ट्रेटजी है जो कि सीवियर नॉन कम्युनिकेबल डिजीज को एड्रेस करता है, ठीक करने के लिए बताता है किस तरह से integrated out patient service at first level hospital. मान लीजिए हॉस्पिटल में पहुंचा तो उसको सबसे पहले आउट पेशेंट सर्विस दिया जाएगा। तो नॉर्मल सा चीज़ याद रखिएगा कि नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ के लिए पेन प्लस स्ट्रेटजी लाया गया, अफ्रीका ने भी इसको अडॉप्ट कर लिया, डब्ल्यू एच ओ के द्वारा 2010 में किया गया। इंडिया के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन इसमें नहीं है। देखिए ये वाला क्वेश्चन आपको पी वाई क्यू में आया था, एस टू प्रोटीन, तो ये तो आ गया है, तो अब इसको अलग से ये लोग दे रहे हैं। पहले उस समय जब आया था तो ये मतलब किसी टॉपिक के अंदर में मिल रहा था, न्यूज़ में तो था लेकिन इसको इतना ज़्यादा कहीं पे देखने को नहीं मिला था। इसका पूरा नाम था एनजी एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम टू, ठीक है। तो एक तरह का एंजाइम है और प्रोटीन बोला जा सकता है। ये मेम्ब्रेन बाउंड होता है, ठीक है।
ये जो है आपको सार्स कोविड टू जो है आपको कोविड नाइन्टीन वाला उसको इन्फेक्शन को इनेबल करता है। यहाँ पे देख सकते हैं प्रोटीन का जो है रिसेप्टर होता है और इसी ये एक एंट्री पॉइंट प्रोवाइड करता है जहाँ से कोरोना वायरस मान लीजिए ये सेल में एंट्री करना है तो इसी के थ्रू ये एस टू के थ्रू जाता है ह्यूमन सेल में। टाइप जो है फुल लेंथ फॉर्म होता है और एक शॉर्टर सोलुबल फॉर्म होता है। तो बस ध्यान रखिएगा, ये इतना डिटेल तो पूछा भी नहीं था, ये दिया हुआ जितना डिटेल, बस इतना पूछ लिया था कि ये टर्म है, उस समय भी बहुत लोग गलती किए थे, लेकिन ये ध्यान रखना है आपको कि क्या चल रहा है तो किस तरह से करना है। देखिए इनकोवैक, ठीक है, ये है आपको भारत बायोटेक के द्वारा ये आपको चलाया गया है। वर्ल्ड का फर्स्ट इंटरनेजल एंड वैक्सीन है, मतलब कि आपको ये इंटरनेजल है, इसको आपको ये वैक्सीन जैसे कि सुई के द्वारा दिया जाता है उसे नहीं देना है, आप ओरली या नजल मतलब नाक के थ्रू ले सकते हैं। For COVID nineteen received approval for emergency use in India, India में इमरजेंसी अगर यूज करना है तो इसको अप्रूवल मिल गया था। ये recombinant replication deficient adenovirus vector vaccine है, तो ये टर्म आप लोग ध्यान दीजिएगा, ज़्यादा ये टेक्नोलॉजी में नहीं जाना है आपको, मेडिकल का ये करना नहीं है क्लियर। तो ये जनरल सब्जेक्ट है, जनरल साइंस, ये क्या बोलते हैं जनरल अवेयरनेस। आई ये देखिए वैक्सीन प्रोविजन पे आईसीजी का गाइडलाइंस आया है, international coordinating group on vaccine provision. तो कुछ कुछ प्रोविजन है, देख लीजिए। कॉलरा को लेकर यहाँ पे आपको आया हुआ है, जो कि एक्यूट डायरियल इन्फेक्शन है, जो कि आपको छोटी आंत में, स्मॉल इंटेस्टाइन में ये बीमारी देखने को मिलेगा। और आईसीजे आपको उन्नीस सौ संतानवे में ये आपको वैक्सीन या एंटीबायोटिक्स को मतलब कि इमरजेंसी में यूज करना है तो उसके लिए लाया गया था, इंटरनेशनल कोऑर्डिनेटिंग कोऑर्डिनेटिंग ग्रुप, ठीक है, वैक्सीन प्रोविजन को लेकर है। ये आपको जो भी वैक्सीन चल रहा है मार्केट में बनाने के लिए उसका सिक्योरिटी कैसा होगा, ग्लोबल लेवल पर इसका स्टॉक कैसे किया जाएगा, मतलब कि स्टोरेज करके कैसे रखा जाएगा, वो सबको ये मॉनिटर करता है। तो ये चीज़ है। बस इसके आगे हम लोग देखते हैं डिफेंस वाला टॉपिक्स, जिसमें ये फर्स्ट टॉपिक्स है S F D R solid fuel ducted ramjet technology. देखिए एक रैमजेट एक स्क्रैमजेट, ये सब मैक नंबर पे ये डिपेंड होता है, जैसे सुपरसोनिक या हाइपरसोनिक, क्रूज मिसाइल, ये सब ये हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। देखिए इसमें डी आर डी ओ के द्वारा इसका सफलतापूर्वक टेस्टेड किया गया है, इसका एक बूस्टर का मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत ये आप देख सकते हैं डी आर डी ओ का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। ये देखिए ये एस एफ डी आर जो टेक्नोलॉजी लाया गया है एक तरह का मिसाइल प्रोपोजल सिस्टम है, मतलब कि मिसाइल को आप यहाँ पे लॉन्च कर सकते हैं। इसमें एक थ्रस्ट मॉड्यूलेटेड डक्टेड रॉकेट रहेगा। तो थ्रस्ट आप लोग समझते हैं, जैसे कि मान लीजिए ये न्यूटन का जो थर्ड लॉ है उसी के अंतर्गत आप समझ सकते हैं कि इक्वल एंड अपोजिट जो रिएक्शन होता है तो थ्रस्ट ये जनरेट होता है इसमें और ये रॉकेट के थ्रू जाएगा। यहाँ पे देखिए reduce smoke nozzle less missile booster, इसमें जो है ये आपको स्मोक जो है मतलब कि कम निकलेगा, रिड्यूस स्मोक रहेगा और नोजल लेस मिसाइल, नोजल के थ्रू जो स्मोक है कम, मतलब पोल्यूशन कम करेगा, Environment के लिए थोड़ा सा ज़्यादा हैम्पर नहीं करेगा। First S F D R जो टेक्नोलॉजी है इंडिया और रशिया के द्वारा आर एन डी जो प्रोजेक्ट चल रहा था 2018 में उसके थ्रू लाया गया था।
ये देखिए, ये एक solid fuelled air breathing ramjet engine को इसमें यूटिलाइज किया गया है, ठीक है। और ये इसका रेंज 70 से लेकर 340 किलोमीटर तक है। एयर टारगेट को ये करता है। मान लीजिए आपको देश में कोई हेलीकॉप्टर का थोड़ा कुछ आपको अटैक करने का प्रयास कर रहा है तो उस टारगेट को ये ख़त्म कर देगा, ठीक है। तो ये चीज़ है। S F D R technology solid fuel है, ये ध्यान रखना है इसमें। डक्टेड रैमजेट वाला है, आगे हम रैमजेट स्क्रैमजेट ये आपको देखने वाले हैं थोड़ा सा। देखिए रैमजेट स्क्रैमजेट के बाद ड्यूअल मोड रैमजेट होता है। रैमजेट में और मान लीजिए स्क्रैमजेट है, दोनों को मिला देंगे तो ड्यूअल मोड हो जाएगा। तो ये मैक चार से आठ के बीच में चलता है। मैक नंबर आई थिंक आप लोग जानते होंगे, साउंड की स्पीड से देखते हैं। ये रैमजेट ट्रांसफर इंटू स्क्रैमजेट, तो मान लीजिए जब रैमजेट जो है स्क्रैमजेट में कन्वर्ट होता है तो इसको ड्यूअल मोड में रखा जाता है। देखिए रैमजेट जो है मैक नंबर थ्री से सिक्सटीन पे रहता है, तो थोड़ा सा इसका स्पीड कम देख सकते हैं। इसमें जो है फॉरवर्ड मोशन यूज किया जाता है व्हीकल का to compress incoming air for combustion. तो कंबशन जो कराना है उसके थ्रू एनर्जी आएगा, तो उसमें जो आपको इनकमिंग एयर है उसको कंप्रेस किया जाता है। स्क्रैमजेट में क्या होता है, सुपरसोनिक कंबशन रैमजेट है, ये सुपरसोनिक में चलेगा, थोड़ा सा इससे भी स्पीड आएगा। हाइड्रोजन की इसमें फ्यूल के रूप में यूज करते हैं और ओ टू को ऑक्सीडाइजर के रूप में यूज करते हैं। यहाँ पे ये ध्यान दीजिएगा, इसमें जो है आपको जो व्हीकल है उसी का फॉरवर्ड मोशन को एयर जो आता है उसी का यूज करना है बस। इसमें हाइड्रोजन का भी यूज करेंगे, ये तो दोनों का हो जाएगा, थोड़ा सा और स्पीड बढ़ जाएगा। नेक्स्ट है सी डी एस, तो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ आपको जनरल बिपिन रावत को डेथ देखने को मिला। उसके बाद इस पोस्ट को कौन बनेगा कुछ दिन तक, मतलब कि कोई था नहीं, तो अभी लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान जो है नेक्स्ट सी डी एस बन जाएंगे। आई थिंक ये बन ही गए होंगे। 2019 में ये आपको क्रिएट किया गया था, head of army navy air force तीनों का हेड बनाया गया था। फोर स्टार का मिलिट्री ऑफिसर थे, बासठ साल तक इनका एज मतलब कि रह सकते हैं और पार्लियामेंट चाहे तो पैंसठ साल तक कर सकती है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आते हैं और ये सेक्रेटरी के रूप में काम करते हैं। शेखटकर कमेटी 2016 का रिकमेंडेशन याद रखिएगा, ये सी डी एस के लिए भी दिए थे। ये आपको जी सैट सेवन सीरीज़ का सेटेलाइट के बारे में है। तो देखिए ये आपको जैसे रिसेट था, जी सेट था, तो ये सब आपको जब न्यूज़ में है तो उसको देखते रहना है। तो देखिए ये सर्विलांस पर्पज़ से बनाया गया, मतलब कि कहीं पे क्या चीज़ एक्टिविटी हो रहा है नहीं हो रहा है उस चीज़ को देखेंगे समझेंगे। तो ये आपको देखिए यहाँ पे स्काईलाइट जो ऑपरेशन हुआ है उसी के अंतर्गत इसको ये सेटेलाइट सिस्टम को बनाया गया। देखिए आर्मी के पास अभी कोई भी डेडिकेटेड सेटेलाइट नहीं है, हमारे यहाँ नेवी एयरफोर्स के पास है। देख सकते हैं ये आपको इसरो के द्वारा एडवांस सेटेलाइट डेवलप किया गया है ताकि डिफेंस सर्विस के नीड्स को पूरा किया जा सके। 2013 में नेवी के द्वारा नेवी को ये जी सैट सेवन सेटेलाइट पहले नेवी को मिला, फिर एयरफोर्स को ये वाला मिला, तो ये से एयरफोर्स याद करिएगा। और ये अभी आर्मी को मिल रहा है, ठीक है, अभी वाला आर्मी को मिला तो बी वाला आर्मी, तो इस तरह से ध्यान रखना है। देखिए ब्रह्मोस मिसाइल, ये आई थिंक आप लोग बहुत बार न्यूज़ में सुने होंगे। तो ये तो ब्रह्मपुत्रा नदी और वहाँ का मॉस्कवा नदी, ये रसिया का दोनों के नाम पर रखा गया था। सुपरसोनिक ये मिसाइल है, हाइपरसोनिक नहीं है, सुपरसोनिक है। और ये क्रूज मिसाइल है, ठीक है, बलास्टिक नहीं है, बैलिस्टिक नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं ये बैलिस्टिक सुपरसोनिक ये इसका क्या किस तरह का ये वर्क करता है। देखिए ये अभी फिलीपींस ने एक साइन डील को साइन किया है इंडिया के साथ ताकि ये ब्रह्मोस मिसाइल को खरीदेगा। ये जो है आपको लॉन्ग रेंज का सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल सिस्टम है ब्रह्मोस, ठीक है। ये आपको लैंड से भी और सी से भी एयर से भी कहीं से भी लॉन्च किया जा सकता है। ये सरफेस पर अगर कोई मान लीजिए आपका टारगेट है उसको भी और सी बेस पे कोई टारगेट है उसको भी ये ख़त्म कर सकता है। ये डीआरडीओ और रसिया का कोई ये रिसर्च लेबोरेटरी ये आपको स्पेस का ये ऑर्गेनाइजेशन होगा, वो दोनों मिलकर इसको चालू किए हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए ये आपको दो स्टेज का मिसाइल है। फर्स्ट स्टेज में सॉलिड प्रोपेलेंट बूस्टर इंजन रहेगा और दूसरा में लिक्विड रैमजेट रहेगा। तो ये ध्यान रखना है। रॉकेट ये फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल पे वर्क करता है। देखिए फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स है। इसमें क्या है कि मान लीजिए आप एक बार उसका लॉन्गिट्यूड लेटीट्यूड सेट कर दीजिए, जहाँ पे मान लीजिए ये इंडिया है, आप मान लीजिए यहाँ पे गिराना चाहते हैं, कोई ये इलाका है जहाँ पे आतंकवादी बैठे हुए हैं, मान लीजिए इतना डिग्री ईस्ट है, ये इतना डिग्री नॉर्थ, इतना डिग्री लेटीट्यूड लॉन्गिट्यूड सेट कर दीजिए और उसके बाद भूल जाइए, वहीं पे जाके गिरेगा तो गिरेगा। और मान लीजिए वहाँ से ये जो टारगेट था वो कहीं और चल जाए, उससे कोई मतलब नहीं, ये तो गिरेगा वहीं पे जहाँ पे आप सेट किए थे। थोड़ा सा इसका ड्रॉबैक भी है, लेकिन ये भी है कि एक बार सेट कर दीजिए तो फिर आपको दिमाग नहीं लगाना पड़ता है, वहीं पे जाके गिरेगा। तो इसका रेंज 290 किलोमीटर तक है, आई थिंक इसका अभी बढ़ेगा भी रेंज। और एम टी सी आर ये आपको मिसाइल ये कंट्रोल रिजीम वाला जो चीज़ है, ये टेक्नोलॉजी वाला, तो इंडिया इसमें एंट्री कर गया था 2016 में। ये यूपीएससी के द्वारा पूछा हुआ भी था कि कौन कौन जो है इसका 2022 में ही था कि कौन कौन ये इसका मेंबर है, तो उस तरह से पूछा हुआ था। देखिए मान लीजिए एक तरफ अल्टीट्यूड देखते हैं, एक तरफ रेंज देखते हैं, तो ये बैलिस्टिक मिसाइल जो होता है ना, ये बहुत मतलब कि फ्री फॉलिंग बॉडी की तरह जो प्रोजेक्टाइल मोशन होता है, जो आप लोग फिजिक्स में पढ़ते थे नाइन टेंथ में, वो वाला चीज़ करता है। और ये आपको जैसे पृथ्वी और अग्नि मिसाइल जो है ये बैलिस्टिक मिसाइल है, लेकिन अभी आप देखिएगा ये जैसे हाइपर सोनिक क्रूज मिसाइल है, तो ये थोड़ा छोटा ही लेवल पे, मतलब ज़्यादा ऊंचा पे नहीं जाता है, नीचे पे ही ये मूव करके टारगेट पे जाता है, ठीक है। और एक है बूस्ट, बूस्ट ग्लाइड, तो थोड़ा सा और इससे ऊपर जाता है, तो ये देख सकते हैं बैलिस्टिक सबसे ऊपर जाता है। और इसका कुछ कुछ चीज़ और देखना होगा तो आप लोग इसमें जाकर देख सकते हैं, जहाँ तक इसमें जैसे ये वायरस वायरस वाला थोड़ा सा डिटेल भी है, आप लोग पीडीएफ में एक बार जाकर गो थ्रू हो सकते हैं, ये फिगर उगर भी दिखाया है, समझने में ज़्यादा आसानी होगी। ये जैसे स्क्रैमजेट स्क्रैमजेट, और यहाँ देख सकते हैं ये कहाँ कहाँ पे ये मूविंग पार्ट है, ये भी दिया हुआ है थोड़ा डिटेल। यहाँ पे सी डी एस हम लोगों ने कर लिया, ये ब्रह्मोस भी कर लिया। यहाँ पे जैसे यहाँ पे आप जाइएगा तो क्रूज मिसाइल बैलिस्टिक मिसाइल के बारे में भी कुछ कुछ चीज़ दिया हुआ है, तो वहाँ जाकर कर लेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे हम लोग देखते हैं मिसाइल के बारे में। ये देखिए अग्नि मिसाइल हो गया, एस फोर हंड्रेड हो गया, ए टी जी एम हो गया, M P T, M P A T G M हो गया, V L S R SAM हो गया, ठीक है।
ये वाला जो है अग्नि मिसाइल, उसका अग्नि थ्री का इंटरमीडिएट रेंज का बैलिस्टिक मिसाइल तैयार हो चुका है। इसका रेंज तीन हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा है, पेलोड डेढ़ टन से ज़्यादा है। इतना याद तो नहीं होता है, लेकिन ध्यान रखिएगा इसका रेंज थोड़ा ज़्यादा है। वो सब हम लोग देख रहे थे दो सौ कुछ तक, ये तीन हज़ार तक है। ये इंडिया का न्यूक्लियर वेपन जो सिस्टम है उसका ये बैकबोन आई थिंक ये अग्नि जो मिसाइल है उसी से हम लोग का शुरुआत हुआ था, अग्नि पृथ्वी इस तरह का। आप लोग इसका अगर ये बेसिक्स में अगर पढ़ते होंगे तो वहाँ से भी चाहिएगा रिवाइज कर सकते हैं। बेसिक तो नहीं आएगा, लेकिन अगर जानकारी रहेगा तो चीज़ें समझने में करंट आसानी होती है। ये आपको I T G M जो है आपको इंटीग्रेटेड ये मिसाइल प्रोग्राम जो है उसके अंतर्गत डेवलपमेंट मिसाइल प्रोग्राम के अंतर्गत ये बना है। एस फोर हंड्रेड रसिया से हम लोग ले रहे थे, उसी पे ये आपको न्यूज़ में है। तो इस पर अमेरिका कुछ कुछ ये इशू करता है कि मत लीजिए ये या हुआ। तो देखिए ये सरफेस टू एयर मिसाइल है, ठीक है, और ये लॉन्ग रेंज का है, इसको ध्यान रखना है, सरफेस टू एयर मिसाइल। तो सरफेस ए से सरफेस एयर में जाएगा। इक्विप विथ फोर डिफरेंट मिसाइल, बहुत सारे इसमें डिफरेंट मिसाइल भी इक्विप किया जाता है। A T G M anti tank guided missile D R D O के द्वारा टेस्ट किया गया है, इंडिजीनियसली डेवलप किया गया है इसको। लेजर गाइडेड, ये ध्यान रखना है, लेजर से गाइड किया जाएगा। और ये आपको मेन बैटल टैंक जो अर्जुन हम लोग का है उसके उसी से इसको मतलब कि वर्क कराया जाएगा। हीट वार हेड जो होता है आपको एक्सप्लोसिव रिएक्टिव आर्मर को डिफीट कर सकता है। ये वाला हम लोग देखेंगे आगे भी। M P A T G M ये आपको man portable anti tank guided missile, देखिए मैन के द्वारा पोर्टेबल किया जा सकता है। ये सब आप लोग थोड़ा सा जाकर इसमें भी देख सकते हैं, जैसे फिगर देखिएगा ना तो एक मिसाइल ऐसा है, ये एस फोर हंड्रेड ऐसा है, गाड़ी पे चलता है, ये आपको कोई राइफल है कौन सा क्या है वो थोड़ा सा आपको समझने में आसानी होगी। एक बार पी डी एफ जो गो थ्रू होइएगा। ये फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल पर वर्क करता है, लो वेट का होता है, और ये मैन जो है पोर्टेबल लॉन्चर के द्वारा ये इसको किया जा सकता है। मतलब मैन जो है आपको इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर सकता है। एक है V L S R SAM vertical launch है, मतलब कि सीधे ऊपर नहीं जाएगा और शॉर्ट रेंज का है और सरफेस टू एयर मिसाइल है। तो ये शिप बॉन्ड वेपन सिस्टम है, आपको जहाज वहाज में सेट करके इसको उड़ा सकते हैं। टू स्ट्राइक एरियल थ्रेट, मान लीजिए एयर से कोई थ्रेट आ रहा है आसमान से तो उसको उड़ाया जा सकता है लॉन्ग रेंज तक। क्यू आर सैम ये शॉर्ट रेंज का सरफेस टू एयर मिसाइल है, क्विक रिस्पॉन्स आई थिंक होगा, इंडिजीनियसली डेवलप किया गया, डिजाइन किया गया डी आर डी ओ के द्वारा। पच्चीस से तीस किलोमीटर रेंज है, तो ये ध्यान सकते हैं, थोड़ा कम है इसका। वी एस होरैड्स मिसाइल ये वेरी शॉर्ट रेंज का एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम है, मैन पोर्टेबल है, ये देख सकते हैं डी आर डी ओ के द्वारा बनाया गया है, और ये ड्यूअल थ्रस्ट के द्वारा ये प्रोपेल किया जाता है। हेलिना हेलीकॉप्टर नाग ये लॉन्च वाला ये आपको मिसाइल है, anti tank guided missile Helina आता है, और ये आपको डी आर डी ओ के द्वारा इंडिजिनियसली बनाया गया है। B V R air to air missile, ये अस्त्रा मैक वन आपको beyond visual range air to air missile, ये ध्यान रखना है एयर टू एयर मिसाइल है, एयर से एयर में ही जाएगा। तो मान लीजिए हेलीकॉप्टर के थ्रू इसको छोड़ा जाएगा, सैंतीस किलोमीटर के बियॉन्ड ये जा सकता है। आपको देख सकते हैं यहाँ पे देखिए हेलिना ये आपको देखने को मिला है हेलीकॉप्टर के साइड में लगाकर, जो मूवी में दिखाता है ना उस तरह से हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं ये हेलीकॉप्टर से ही छोड़ा जाएगा ये वाला।
ये बी वी आर वाला था। प्रलय मिसाइल आपको इंडिजिनसली डेवलप किया गया, सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, ठीक है, रेंज डेढ़ सौ से पाँच सौ किलोमीटर है। सबमराइंस वाले में आप आ जाते हैं। देखिए हम लोग का प्रोजेक्ट 75 आई थिंक आप लोग भी जानते होंगे, ये सब सबमराइन वाला न्यूज़ है। तो फिफ्थ स्कॉर्पियन क्लास का सबमराइन वागिर को डिलीवर्ड किया गया है, तो ये इसीलिए न्यूज़ में है। देखिए यहाँ पे इसको सिक्स स्कॉर्पियन मेराइन सबमराइन हम लोग को बनाना था, उसी में ये पाँचवा नंबर का है, छठा नंबर अभी वागसीर बाकी है। I think हम लोग आगे देखेंगे। प्रोजेक्ट 75 के अंतर्गत नेवी को डेडिकेट किया गया है, इंडिजिनियसली बनाया जा रहा है ये मझगांव डॉक शिपयार्ड लिमिटेड। तो ये बताइए मझगांव जो है ये है कहाँ पे? ये गोवा में है, कोलकाता में है, कोची में है, मतलब केरला में है या मुंबई में है? जल्दी से कमेंट करिए आप लोग। I think ये बहुत लोग इसमें कन्फ्यूज हो जाएंगे। तो ये आपको मुंबई में है फ्रेंड, इसको ज़रूर ध्यान रखना है। तो ये हो गया। और ये आपको फ्रांस से टेक्नोलॉजी हम लोग लिए हैं। देखिए एक ट्रिक है, ये छः जो आपको ये सबमराइन है उसको यूज करने का, काल खंड कर वे वेला बागसीर, कारखंड वे कर कर वे, वे से वेला और वागिर वागसीर। देखिए वागिर थोड़ा छोटा नाम है, बागसीर ज़्यादा बड़ा नाम है, तो ये सबसे लास्ट में आएगा। और वेला कालखंड कर वे वे हो गया, वाह वाह, ठीक है, इस तरह से कुछ याद कर लीजिएगा। एंटी वारशिप है, एंटी सबमराइन ऑपरेशन को काम करता है, इंटेलिजेंस गैदरिंग करता है, सर्वेलांस का भी काम करता है और ये नेवल माइंस लिंक में भी काम करता है। देखिए एक सबमर्सिबल शिप बैलिस्टिक न्यूक्लियर, ये हम लोग के पास सबमरीन है, एक न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन है, एक डीजल इलेक्ट्रिक अटैक सबमरीन है। डीजल वाला है तो डीजल के थ्रू चलेगा। ये शिशु कुमार क्लास, सिंधु घोष, कलवरी आप लोग सुनते होंगे, ये सब डीजल वाला है। और ये बैटल ग्रुप ऑपरेशन को जैसे India, USA, Russia, UK, China ये सब के पास है, तो ये मैराइन वारफेयर में ये न्यूक्लियर वाला काम आता है। और एक है सबमर्सिबल शिप बैलिस्टिक मिसाइल, तो ये है आपको बैलिस्टिक जो अभी हम लोगों ने देखा था इतना जैसे कि फ्री फॉलिंग कर रहा था, तो उसमें ये अरिहंत जो है हम लोग का उसी के अंतर्गत आता है, अनडिटेक्टेबल होता है और लॉन्च प्लेटफॉर्म से ये चलाया जाता है, ठीक है। न्यूज़ में कुछ कुछ छोटा है उसको देख लेते हैं, पीडीएफ में भी आप लोग जाकर देख लेंगे, थोड़ा सा फिगर देखने में अच्छा रहता है। आईएनएस विक्रांत इंडिया का फर्स्ट इंडिजीनियसली एयरक्राफ्ट कैरियर है, तो ये आप समझ सकते हैं कि देसी रूप से बनाया गया है। और ये आपको इंडियन नेवल शिप के द्वारा बनाया गया कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड। छिहत्तर परसेंट ज़्यादा मटेरियल आपको जो इक्विपमेंट बोर्ड पे है ये देसी बनाया गया। प्रोजेक्ट फिफ्टीन बी मरमुगांव और सूरत शिप का है, ये उसको लॉन्च किया गया है। ये कोलकाता क्लास का जो डिस्ट्रॉयर बन रहा था उसी का एक कंटिन्यूअस है। प्रोजेक्ट फिफ्टीन ए के अंतर्गत ये फिफ्टीन बी है। Mazagon dock ship builder limited का बनाया गया है। ये देख सकते हैं मझगांव अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था, बताइए मरमुगांव कहाँ पे है, गोवा में है कि कहाँ पे है, देखिए बताइए। प्रोजेक्ट सेवनटीन है ये तारागिरी और उदयगिरी जो शिप है प्रोजेक्ट सेवनटीन का, ये उसको फ्रिगेट ये शिवालिक क्लास का उसको मतलब कि अब लाया गया है, तो इसलिए न्यूज़ में सेवेंटी फाइव आई। तो ये इंडिजिनियसली मतलब कि यहाँ पे कंस्ट्रक्शन किया जाना है सिक्स मॉडर्न कन्वेंशनल सबमराइन का मेक इन इंडिया के अंतर्गत, जो कि हम लोग ऊपर बताए थे कालखंड कर वे वेला वागिर वागसीर। I N S Vagsheer ये आपको सबसे लास्ट वाला है, सिक्स और लास्ट सबमराइन है प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव के अंतर्गत, ये डीजल वाला है, इसको ध्यान रखना है। P seventy five plan for indigenous, P से मतलब plan, seventy five indigenous submarine construction Mazagon dock limited फिर से आ गया तो हमें लिख दिया मैंने। यहाँ पे देखिए डी D O two twenty eight aircraft flight, ये मेड इन इंडिया है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स एरोनॉमिक्स लिमिटेड के द्वारा बनाया गया है। ये गवर्नमेंट का उड़ान जो है उड़े देश का आम नागरिक अंतर्गत बनाया गया है, रीजनल कनेक्टिविटी जो स्कीम है, ठीक है। ये देखिए L C H light combat helicopter जो कि एच ए एल के द्वारा हिंदुस्तान एरोडायनामिक्स लिमिटेड के द्वारा बनाया गया है। ये हेलीकॉप्टर है, लाइट कॉम्बैक्ट है, 550 किलोमीटर का रेंज है, 5000 मीटर अल्टीट्यूड तक जाकर उड़ सकता है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर फिर सेवेंटी ये सब, ठीक है। ये देखिए एक ये आपको इंडिजिनस स्टील्थ ड्रोन बनाया गया है, ठीक है। चिनूक हेलीकॉप्टर भी आप लोग देख सकते हैं। देखिए तो ये वाला हम लोगों ने कर लिया इंडिजिनियस स्टील्थ ड्रोन, तो ऑन मैंड है, मैन नहीं रहेंगे, कॉम्बैट एयरबॉर्न व्हीकल है जो आपको एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट द्वारा किया गया है। चिनूक हेलीकॉप्टर जो कि आप देख सकते हैं इसमें बहुत ज़्यादा आग पकड़ ले रहा था इसलिए न्यूज़ में था। ये आपको मल्टी रोल वर्टिकल लिफ्ट सीधे ये उड़ेगा, प्लेटफॉर्म से उड़ता था। ट्रांसपोर्टिंग ट्रूप्स, मतलब मान लीजिए कोई यहाँ पे आपको सेना को ले जाकर छोड़ना है या कोई फ्यूल या कोई हथियार ले जाकर कहीं जहाँ पे डिफ़िकल्ट टेराइन है, मान लीजिए पहाड़ वहाड़ वाला इलाका जहाँ पे पैदल जाना या गाड़ी से जाना मुश्किल है, तो ये हेलीकॉप्टर के थ्रू ले जा सकते थे। तेजस मार्क टू, ये आपको इम्पोर्टेंट है। देखिए ये जो आपको इंडिजीनियस तेजस बन रहा था लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट का, उसी का एक वर्जन है, ठीक है। मैक टू है, डीआरडीओ और एक हिंदुस्तान एरोटॉन एरोनॉमिक्स लिमिटेड के द्वारा बनाया गया। सिंगल इंजन है, इसमें लाइट वेट का है, मल्टी रोल सुपरसोनिक, ये ध्यान रखना है, फाइटर जेट है। फाइटर जेट आप लोग समझ सकते हैं। कामिकाजे ड्रोन, ये आपको स्मॉल है, अनमैंड एयरक्राफ्ट है और ये स्विचेबल ड्रोन बोला जाता है इसको, कामिकाजे को। और ये तेजस मार्क टू देख लिया हम लोगों ने, चिनूक हेलीकॉप्टर भी देख लिया। अब Hermes star line unmanned system देखेंगे, डर्टी बॉम्ब देखेंगे, I D hundred two Indian army वाला देखेंगे टॉपिक। देखिए तो ये Hermes star line unmanned system जो है इजराइल जो है आपका पहला कंट्री बन गया है सिविलियन स्पेस जो है एयर स्पेस, तो उसमें ये ड्रोन को उड़ाने के लिए अनुमति दे दिया है। तो ये थोड़ा सा मतलब कि अच्छा ही चीज़ है, मान लीजिए कि लोग भी उस टेक्नोलॉजी का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस पर कुछ रेगुलेशन अच्छा होना चाहिए। तो आप लोग जैसे बिटकॉइन था तो इंडिया उसको अपनाया नहीं, सी बी डी सी अपना अलग बनाया, सेंट्रल बैंकिंग डिजिटल करेंसी, तो ये सब देख सकते हैं। डर्टी बॉम्ब देखिए जो न्यूक्लियर बॉम्ब होता है ना उससे थोड़ा सा हटके है, जो कचरा वाला चीज़ है उसके थ्रू बम बनाना, जैसे न्यूक्लियर पावर स्टेशन से जो कचरा निकला या रिसर्च लैब से जो निकला जो कि रिफाइंड नहीं है उससे बनाएंगे तो डर्टी बम होगा। थोड़ा सा सस्ता तो पड़ेगा लेकिन इससे हार्मफुल ज़्यादा देखने को मिलता है। रेडियो एक्टिव मटेरियल से ही बनता है, जैसे यूरेनियम वगैरह हॉस्पिटल से निकला तो उससे भी बना दिया, ठीक है। देखिए ये इंडियन आर्मी को I D E handed किया गया है। I D E क्या, इंडिजीनियस ये आपको डिफेंस इक्विपमेंट, तो देसी रूप से जो इक्विपमेंट बनाया गया डिफेंस का उसको ये future infantry soldier as a system work करे इसके लिए लाया गया है। एंटी पर्सनल माइन निपुण, ये देखिए उसके लिए लिया गया है। और ये क्राफ्ट एयरक्राफ्ट जो है लैंडिंग कराने के लिए भी लाया गया है, क्राफ्ट असॉल्ट। देखिए नेक्स्ट में है यहाँ पे कार्ल गुस्ताफ एम फोर, ये M B R L Pinaka वाला जो है स्पेस है, ये सब देखते हैं। कार्ल गुस्ताफ एम फोर एक तरह का राइफल है, रिक्वाइलेस राइफल, मतलब रिक्वाइल नहीं करता, मतलब बैक नहीं जाएगा। ये आपको जैसे होता है ना राइफल एक आगे गोली चलाएगा थर्ड लॉ से पीछे भी भागता है, तो ये थोड़ा सा रिक्वाइलेस है। वेपन सिस्टम इंडिया का है, मैन्युफैक्चर बाय स्वीडन, मतलब स्वीडन बनाया है, इंडिया का है। मैन पोर्टेबल है, मल्टी रोल वेपन सिस्टम।
देखिए ये, ये पिनाका का एम बी आर एल जो सिस्टम है, multi barrel rocket launcher system, तो ये आर्मेनिया जो है आपको पहला ऑर्डर प्लेस किया है इंडिया का Pinaka multi barrel rocket system को लेने के लिए। इंडिजीनियसली रॉकेट सिस्टम है, डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया मोबाइल रॉकेट लॉन्चिंग सिस्टम है। मोबाइल मतलब थोड़ा सा चल फिर सकता है इधर उधर, ये वाला है। देखिए स्पेस जो है सबमर्सिबल प्लेटफॉर्म है एक्वेस्टिक कैरेक्टरिस्टिक एंड इवैल्यूएशन के लिए, तो इस चीज़ को हम लोग देखते हैं। डीआरडीओ के द्वारा फैसिलिटी है जो कि सोनार सिस्टम के लिए साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग जो होता है वो इंडियन नेवी के लिए लाया गया है। जैसे हंड्रेड मीटर डेप्थ तक ये सोनार जैसे कोई चीज़ है, कोई अटैक कर चीज़ है, तो वो सबको ये मतलब कि फाइंड करेगा, वो काम करेगा। ठीक है, ये ओशियन को मैपिंग या एक्सप्लोर भी कर सकता है। नेक्स्ट है अभ्यास, high speed expendable aerial target. ऊपर हम लोग देख रहे थे हीट, तो ये हीट के अंतर्गत ये मतलब अभ्यास के अंतर्गत हीट जो है आपको एक देख सकते हैं ट्विन अंडर ये slung booster initial acceleration to vehicle को इनिशियल एक्सेलरेशन देने के लिए अभ्यास लाया गया है। Indigenous unmanned aerial target system है, ठीक है, मतलब हवा से कोई ये आकाश से कोई टारगेट है तो उसको ये ख़त्म कर देगा। एलिमिनेट एयरबॉर्न थ्रेट, ठीक है, एयरबॉर्न थ्रेट को खत्म करेगा। H E L S high energy laser system, तो इसको ध्यान रखना है, लेजर वाला जो सिस्टम है ये हाई एनर्जी से उस पर काम किया जा रहा है। वीपन जो है high emit thermal energy to directly render a target ineffective, तो कोई टारगेट है उसको इनफेक्टिव बनाने के लिए ये आपको लेजर के थ्रू काम करेगा। ये एनर्जी वीपन कैटेगरी में डायरेक्ट एनर्जी वीपन कैटेगरी में आता है। बटरफ्लाई माइंस, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रहा है दोस्तों। देखिए ये अभी रसिया इसको यूज कर रहा था, ये रसिया यूक्रेन जो वार हुआ था उसमें ये जो है आपको international convention on land mines के द्वारा इसको बैन किया गया, लेकिन रसिया और यूक्रेन जो है इसकी ये सिग्नेटरी नहीं है, तो ये यूज कर रहा था। पी एफ एम वन जो है आपको ये टॉयज के जैसा दिखता है और डेंजरस भी है आपको चिल्ड्रन के लिए। और रसिया ये you accused of using it, तो मान लीजिए वो लैंड माइंस बिछा दिए, लड़का देखेंगे खिलौना है चले जाएंगे तो भड़क जाएगा ना बम, लैंड माइंस जो मूवी में दिखाता है। तो एंटी पर्सनल लैंड माइंस है जो कि ये ग्रीन पैरेट इसको बोला जाता है या बटरफ्लाई माइंस, तो इसको ध्यान रखिएगा। ये I think ये पूछा भी जा सकता है, जैसे बटरफ्लाई माइंस छोटा टर्म भी है और बहुत ही यूनिक भी चीज़ है, तो ये ध्यान रखेंगे। अगर आ गया तो फिर कहिएगा कहाँ से आया, तो यहीं से आया, इसको मतलब कि याद ही कर लेना एक तरह से समझिए, तभी जाकर चीज़ें होगी। देखिए यहाँ पे हम लोग का फाइव तक हो गया, उसके बाद सिक्स नंबर टॉपिक्स देखेंगे अल्टरनेट में, ये कुछ कुछ टॉपिक्स है उसको देख लेंगे। I T या टोकामैक ये तो हमारे ये premamworldcivil चैनल पर आप लोग जाकर विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे हम लोग ई पी एफ ओ के लिए भी पी वाई क्यू और यू पी एस सी का लिए, जैसे कि मॉडर्न हिस्ट्री का हम लोगों ने एकदम एलिमिनेशन टेक्निक से एक घंटा में पूरा क्वेश्चन दो हज़ार बारह साल का करा दिया है, वो सब पॉलिटी वगैरह भी लेकर आएंगे, Environment भी, तो आप लोग जुड़ सकते हैं हमारे premamworldcivil चैनल से। और iaspcspossibly इसी का ये आपको सब्सिडी चैनल है, तो जुड़े। और उसके बाद हाइपर लूप डिस्कस करेंगे, लायन लिथियम आयन बैटरी वगैरह डिस्कस करेंगे, फ्लेक्स फ्यूल डिस्कस करेंगे, फ्यूल सेल डिस्कस करेंगे, पूर्व ये कुछ कुछ अवार्ड प्राइज ये सब डिस्कस करने के बाद ये हम लोग खत्म कर लेंगे। ठीक है फ्रेंड, नोबेल प्राइज़ है, ये कुछ कुछ टॉपिक्स है, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स है, अभी बने रहिएगा। तो अगला वीडियो में ये लेकर आते हैं। तो thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट में, बाय बाय।